आप सभी को मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज आप बनाना वाला है लाल मिर्च को अचार और मैं राजस्थानी स्टाइल में थाना बताने वाली हूँ marwadi लोग किस तरह से अपना घर में लाल मिर्च को अचार बनावा है। bharwa lal mirch ka achar है, दो केजी की recipe में मैं थाना बताना वाली हूँ। तो चलो इसना बनावा है। इससे पहले अगर थे मेरे चैनल में नया हो तो मेरे चैनल में सब्सक्राइब कर लो ताकि मेरी नई recipe थारे तक सबसे पहले पहुँचे। अरे देखो मैं लाल मिर्च ली हुई हूँ, ये दो केजी लाल मिर्च है। मैं इसना बहुत अच्छी से अभी पोंछ लूँगी क्योंकि अब बहुत मार्केट से लेकर आया था ना तो थोड़ी गंदी हुआ और इसमें मॉइस्चर रहा, तो इसलिए पहले आप इसना एक साफ़ कपड़ा से इस तरह से अच्छी से पोंछ लूँगा। लाल मिर्च दो तरह से बना है, एक डंठल वाली एक बिना डंठल वाली। अगर थे डंठल वाली बनाओ हो तो इसना धूप में भी रखना होगी पाँच से छः घंटा के लिए, तो मैं बिना डंठल वाली बनाने वाली हूँ, इसलिए इसना धूप में रखने की ज़रूरत नहीं है। तो देखो मैं लाल मिर्च ने अच्छी से पोंछ ली हूँ। अब आप इसकी डंठल ना इस तरह से काट कर हटा दूँगा। देखो जो नाको हुआ ना पर मैं इसने इस तरह से काट कर हटा दूँगा। सारी मिर्च की पहले आप इस तरह से कर लूँगा। देखो मैं सारी मिर्च की डंठल ना काट दी हूँ नाका ना, इसना आप फेंक दूँगा उठाकर। अब अठासी जो मिर्च है इसना आप इस तरह से चीरो लगाऊंगा। एक एक मिर्च ने लूँगा और चाकू की हेल्प से ना आप इस तरह से बीचों बीच इसना एक चीरो लगा लूँगा। देखो इस तरह से, क्योंकि इसमें आप अभी मसालो डालेंगे आगे चलकर, इसलिए इस तरह से चीरो लगाना बहुत ज़रूरी है। bharwa lal mirch में इसी तरह से चीरो लगाना पड़ा। मैं सब मिर्च में चीरो लगा ली। अब अठा मसालो ली हूँ या राई ली हूँ 200 ग्राम, दो केजी के हिसाब से मैं बता रही हूँ। 200 ग्राम अठा सौंफ ली हूँ, अमचूर ली हूँ 75 ग्राम, नमक ली हूँ अठा 200 ग्राम। एक केजी में 100 ग्राम नमक लगोगो। और अठा से मैं ली हूँ मेथी 25 ग्राम, गरम मसालो ली हूँ अठा से मैं 50 ग्राम, हल्दी ली हूँ 4 चम्मच, कलौंजी ली हूँ 1 चम्मच और हींग ली हूँ 1 चम्मच। अब राई मेथी और सौंफ ना अपा मिलकर अच्छी से तीनों ना मिलाकर अपा ना पीसनो है। तो सबसे पहले आप ये तीनों ना पहले फ्राई करेंगा। गैस के पास जाऊंगा, ये तीनों ना अच्छी से एक सेक लगा 2 मिनट के लिए। उसके बाद इसमें आपा पीसेंगा। तो सौंफ डाल दी, मेथी डाल दूंगी और राई डाल दूंगी। अब 2 मिनट के लिए मीडियम लो फ्लेम में रखते हुए अपा मसाला ना अच्छी से सेक लूँगा। एक अच्छी सी स्मेल आने लग जाओगी और बहुत आ, कलर इसको हल्का सा चेंज हो जाओगे तो देखियो देखने से समझ में आ जाओगा और मसाला चटकना लग जाओगा। तो इस तरह से अपना मसाला देखो बनकर तैयार है। अब गैस की फ्लेम में बंद कर दूंगा। अब इससे मसालों ना ठंडा करेंगा। तो मेरा मसालो ठंडा हो गया तो अब इसमें जार में डाल कर आपा पाउडर बना लूँगा। इसको दरदरो पाउडर बनाऊँगा इस तरह से। देखो तो मैं इस तरह से पीस ली हूँ दरदरों से, देखो इस तरह को।
अब आप स्टफिंग के लिए मसालो रेडी करेंगे मिर्च के लिए। तो देखो मैं एक बर्तन ली हूँ जिसमें मैं सब डाल दी हूँ सारा मसाला ना। अब इस तरह से जो गुठला पड़ गया था ना, इसना हाथ की सहायता से आप इस तरह से तोड़ लेंगा। गरम मसालो डाल दूँगा इसी में। अब सारा मसाला इसमें डाल दूँगा, नमक डाल दूँगा, हींग डाल दूँगा, कलौंजी काला जीरा जो वो डाल दूँगा, अमचूर डाल दूँगा। अमचूर को बहुत बड़ा रोल है, ज़रूर डालियो। और हल्दी डाल दूँगा। ये सभी मसाला ना अच्छी से पहले आपा मिला लूँगा हाथ की हेल्प से इस तरह से, ताकि सब एक दूसरे के साथ अच्छी से मिक्स हो जावा। अगर थे एक के जी का अचार बनाओ तो इससे आधो क्वांटिटी में मसालो डाल दियो। अब 200 ग्राम अठम मैं सरसों को तेल ली हूँ, यो डाल दूँगी। और इस तरह से एक लिटपिटो सो मसालो, गिलो सो मसालो बनाकर आप तैयार कर लूँगा। अगर थाना लगा थारा तेल कुछ कम है तो, तो थोड़ा सा तो तेल और मिला लियो, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो अपना मसालो तैयार है। अब इस टाइम पर आप थोड़ो थोड़ो करके इसमें मिर्च ना आयन करके स्टफिंग करेंगे, डालेंगे। देखो इस तरह से हाथ की सहायता से इस तरह से दबाते जाऊँगा आप अंदर की तरफ से। देखियो मैं एक अंगुली से इसमें आयन करके दबाते हुए जा ताकि अंदर तक सारो मसालो चले जावा। इस तरह से भरना पड़ा मसाला ना, हाथ से आयन करके चीर लो मिर्ची ना और अंदर में मसालो ना डाल दो। हल्को हल्को हाथ से दबाते जाइए और अंदर तक ठेलते जाइए मसाला ना। तो इस तरह से बहुत अच्छी से सभी तरफ मसालो चल जावा और बहुत अच्छी सी भरमा मिर्च बनकर तैयार है। ये देखो इस तरह से आपा जितनी भी मिर्च है ना सब ना मैं इस तरह से स्टफिंग कर लूँगी, सभी में मसाला अच्छी से डाल दूँगी। यह मिर्च बिल्कुल भी ख़राब नहीं हुआ, सालों साल चला तो एक बार बना लो, दो तीन साल तक निश्चिंत आराम से खाओ, ख़राब को नहीं हुआ, बिल्कुल भी ख़राब नहीं हुआ। और बहुत कम तेल में इसमें मैं बना रही हूँ तो बहुत अच्छी भरमा मिर्च है, ख़राब तो हो ही को नहीं। अगर थाना थोड़ा सा भी डर है तो, तो बीच में इसमें धूप में दिखा लो, नहीं तो वह भी ज़रूरत नहीं है, एक दिन धूप में इसमें लगा लो और वह इसके बाद इसमें उठा कर रख दो। लेकिन हाँ, जब भी मिर्च निकालो तो पानी का हाथ बिल्कुल भी मत लगाइयो इसमें, और सूखी चम्मच की हेल्प से निकालियो। और जिस भी कंटेनर में इसमें आप डालेंगे वो भी सूखा होना चाहिए। तो देखो इस तरह से मैं सभी मिर्च ना अच्छी सा यहीं करके भर लूँगी। देखो मैं भर ली सभी मिर्च ना इस तरह से। और अब आप इसने कंटेनर में डालेंगे, जिसके लिए देखो मैं एक सूखो कंटेनर ली हूँ, बहुत अच्छी से साफ सूखो कंटेनर, बिल्कुल भी इसमें पानी की मात्रा नहीं है। अब एक कटोरी में तेल ली हूँ, इस तरह से एक एक मिर्ची ना डुबाऊंगा आपा और इस तरह से जार में डालते जाऊँगा। तो सभी मिर्च में तेल लग जा रहा है, बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं हो रही है। और कम तेल में बहुत सारा अचार बनकर अपना तैयार हो जाओगे इस तरह से। देखो मैं डाल दी हूँ जार में। अब थोड़ा सा तेल है ना इसमें डाल दूँगी हल्को सो ऊपर में, बस इतने सो। अब आप ढक्कन ना लगा दूँगा इस तरह से, और डब्बा ना एक दिन धूप में लगा दूँगी, फिर इसमें रख दूँगी। इस तरह से जो बची हुई मिर्च है उसमें भी इसी तरह से आप डाल लूँगा।
तो इससे सब अपना मिर्च को अचार बनकर तैयार है। अगर थाना अच्छी लगी हो मिर्च की recipe, भरमा मिर्च की recipe, तो, तो इसमें लाइक करो, शेयर करो। अगर चैनल में नया हो तो चैनल ने सब्सक्राइब कर लो।